वशिष्ठ महर्षि और प्रभु रामचंद्र जी का ज्ञानमयी संवाद सुनते हैं the Art Of Living के फैकल्टी Swami Vaishampayan जी की वाणी से। अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे जरूर सब्सक्राइब करें और सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन को भी जरूर दबाएं।
जय गुरुदेव। योग वशिष्ठ के अगले एपिसोड में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। पिछले एपिसोड में अगर आपको याद होगा तो महर्षि वशिष्ठ जी एक बहुत सुंदर सिद्धि के बारे में बात कर रहे थे, जिसमें योगी अपने को छोटा यानी अणु के समान बना देता है और विशाल यानी बहुत ही विशाल अपने काया को बना देता है। वो कैसे होता है, वह सिद्धि में एक्चुअली क्या होता है, उस सब की डिटेल जानकारी हमने पिछले एपिसोड में देखी। आगे चर्चा को बढ़ाते हैं। वशिष्ठ जी ने कहा, इस प्रकार चुड़ाला रानी ने अतीन्द्रिय शक्तियां सूक्ष्म और विराट रूप धारण करने की योग्यता प्राप्त कर ली। अगर आपको याद होगा तो ये सारी चर्चा शुरू हुई थी शिखिध्वज राजा और चुड़ाला के उस कॉन्वर्सेशन के बाद, जिसमें रानी चुड़ाला ने खुद चिंतन करना शुरू किया, मनन करना शुरू किया और उसको आत्मज्ञान प्राप्त हुआ था। उसके बाद उसके मन में एक विचार आया था कि आकाश में विचरण करने का। तो उस संबंध में वहां से वो डिस्कशन आगे बढ़ता गया कि कैसे योगी सिद्धियों को हासिल करते हैं और सिद्ध होने के बाद एक्चुअली क्या होता है, वो सब हम देख रहे थे। तो इस प्रकार ही चुड़ाला रानी ने अतीन्द्रिय शक्तियों को प्राप्त कर लिया। अब वह बिना अपने पति का साथ छोड़े धरती, आकाश तथा गहरे समुद्र में विचरण करने लगी। याद है वो शिखिध्वज ने कहा था, ये सारी बातें तुम क्या कर रही हो, बचकानी बातें हैं, नहीं, आनंद को सुख को उपभोग करो, ये सारा बता। तो उसने अपने पति का साथ नहीं छोड़ा, पर साथ ही साथ ये सब सिद्धियां मिल गई थी, तो अब वो सब जगह विचरण करने लगी। लकड़ी, शिला, पर्वत, घास, आकाश, जल आदि किसी भी पदार्थ में बिना किसी बाधा के प्रवेश करने लगी। अलग-अलग जगह पे जाने लगी। लकड़ी में प्रवेश कर सकती थी, शिला में, पर्वत में, घास में, आकाश, जल, किसी भी पदार्थ में बिना किसी परेशानी के वह प्रवेश कर पा रही थी। वह सिद्धि उसने प्राप्त कर ली थी। वह देवी देवताओं के साथ भी विचरण करती, मुक्त संतों के साथ भी उठती बैठती और बातें करती। अब उसे सारी सिद्धियां प्राप्त हो चुकी थी, तो देवी देवताओं के साथ भी वो विचरण करती, घूमती, साधु संतों के साथ बैठती, उनके साथ चर्चा करती, बातें करती। यद्यपि उसके पति को आत्मबोध प्राप्त कराने के लिए हर प्रयास किया था, परंतु उसने इसके प्रति उपेक्षा तो बरती ही, उसकी मूर्खता पर हंसता भी रहा।
ये सब कर रही थी तभी अपने पति को आत्मबोध, आत्मज्ञान प्राप्त हो जाए इसके लिए उसने हर प्रयास किया था। पर पति उसका ऐसे था, ना तो खुद उसने आत्मबोध प्राप्त किया, बल्कि उसके ये जो भी सारे प्रयास थे उसकी उपेक्षा करता रहा, उसको मूर्ख ठहराता रहा, वह अज्ञानी ही रहा। उसने अपनी अतीन्द्रिय शक्तियों का प्रदर्शन उसके सामने करना उचित नहीं समझा। वो अज्ञानी था और रानी चुड़ाला के पास तो अतीन्द्रिय शक्तियां आ गई थी, सारी सिद्धियां आ गई थी, पर उसने सोचा कि उसके सामने ये प्रदर्शन नहीं करना चाहिए। राम ने पूछा, जब चुड़ाला जैसे सिद्ध योगिनी भी राजा शिखिध्वज के मन में आध्यात्मिक जागृति ला न ला सकी और न उसे आत्मज्ञानी बना सकी, तो कैसे कोई आत्मज्ञान प्राप्त कर सकता है? जिसकी खुद की बीबी आत्मज्ञानी थी, वो खुद अपने पति के मन में वह आत्मज्ञान के प्रति बोध नहीं ला सकी, तो कैसे कोई आत्मज्ञानी हो सकता है? प्रश्न तो बहुत ही उचित है। वशिष्ठ जी ने कहा, गुरु का शिष्य को दीक्षा देने देना तो एक परंपरा है, परंतु आत्मज्ञान की प्राप्ति का कारण तो शिष्य की चेतना की शुद्धि ही होता है। इसमें कोई शक नहीं, गुंजाइश नहीं कि शिष्य को गुरु से जो आशीर्वाद मिलता है उससे उसे आत्मज्ञान प्राप्त होता है। लेकिन मूल रीजन क्या है पता है? वह शिष्य की चेतना शुद्ध हो गई है, तभी जाकर वह वो इच्छा भी होगी गुरु के पास जाने की, तभी जाकर उसको आशीर्वाद भी मिलेगा, ज्ञान भी मिलेगा और फिर आत्मज्ञान प्राप्त होने का वो गुंजाइश बनेगी, वरना नहीं होगा। न श्रवण से न पुण्य कर्मों के संपादन से आत्मज्ञान प्राप्त होता है। मात्र आत्मा ही आत्मा को जानती है, मात्र सर्प ही अपने चरणों को जानता है तो भी इसमें कोई शक नहीं, कोई और आपको आत्मज्ञान के पथ पर नहीं ला सकता, खुद के भीतर से ही वह आना पड़ता है। आप किसी को कितना भी ज्ञानी बनाने का प्रयास करो, अगर उसके भीतर से उसकी चेतना शुद्ध नहीं हुई है, वह ज्ञानी नहीं बन सकता। विंध्य की पहाड़ियों में एक धनी रहता था। एक बार जंगल में घूम रहा था कि उसका तांबे का एक पैसा पैसे का सिक्का खो गया। विंध्य की पहाड़ियों में एक धनी, धनी यानी अमीर कोई व्यक्ति रहता था, वह जंगल में घूम रहा था तो पता नहीं उसके पास से एक तांबे का एक पैसे का सिक्का गुम गया। वह इतना कंजूस था, वह उसे घनी झाड़ियों के बीच में ढूंढने लगा। अब वह अमीर था लेकिन कंजूस भी था। अब घनी झाड़ियां थी वहां पे, जंगल में घूम रहा था, तो उसने खोजबीन करना शुरू किया।
हर समय वह गिनती में लगा रहा, एक पैसे से मैं व्यापार करूंगा, उससे एक के चार पैसे होंगे, फिर आठ होंगे, आदि आदि। तीन दिन तक वह उस पैसे को ढूंढता रहा। दर्शक उस पर फप्तियां कसते रहे। तीन दिन के ढूंढ खोज के बाद उसे एक रत्न मिला। उसे लेकर वह घर चला आया और सुख में रहने लगा। ओ कल्पना होती है ना, वो ख्वाब देखते हैं, अरे ये एक पैसा मिलेगा तो उससे मैं दो पैसे करूंगा, दो से चार करूंगा, ये उसके मन में चलता रहा। और जो तीन दिन तक, ऐसे नहीं एक दिन कुछ समय की बात नहीं, तीन दिन तक वो लगातार ढूंढता रहा। और ये जो सब दर्शक देख रहे थे वो उस पर हंस रहे थे, ताने कर, वो ये कर रहे थे, ताने मार रहे थे उसको। लेकिन उसके बाद तीन दिन के ढूंढ खोज के बाद उसको एक रत्न मिला और वो रत्न लेकर वो घर चला गया और सुख से रहने लगा। उस कंजूस को रत्न मिलने का, का क्या कारण था? निश्चय ही उसकी कंजूसी और ढूंढ की खोज। क्या बात है, उस कंजूस को रत्न कैसे मिल गया? वो तो एक पैसे को ढूंढ रहा था। तो कारण क्या है पता है? उसकी कंजूसी, वो छोड़ने को तैयार नहीं था उस एक पैसे को भी। और दूसरा, वह ढूंढ, वह खोज की उसकी भावना कि मुझे ढूंढ के रहना है। वाह, एक बहुत सुंदर एक संदेश दे रहे हैं। अगर तुम्हें वह आत्मज्ञान भी चाहिए ना, तो उसके प्रति कंजूसी का मतलब मुझे चाहिए, उसके प्रति का तीव्र लगन, और दूसरा खोजबीन करने की तैयारी। तीव्र लगन और खोजबीन तैयार करने की तैयारी, ये दो चीजें हैं तो तुम्हें भी रत्न मिल सकता है। इसी प्रकार गुरु से दीक्षा प्राप्त शिष्य खोजता कुछ है और मिलता कुछ है। वाह, क्या बात है, बहुत ही सुंदर। इसी तरीके से ये जो कहानी बताई, उसी तरीके से वो गुरु के पास शिष्य जाके खोजता कुछ और ही है, एक पैसे के चक्कर में जाता है, लेकिन गुरु से तो उसको रत्न मिल जाता है। उसके बाद उसका संसार, उसका जीवन हमेशा के लिए सुखपूर्व हो जाता है। ब्रह्म तो मन इंद्रियों से परे की चीज है, इसे किसी अन्य के उपदेश से नहीं जाना सकता, जाना जा सकता, तो भी बिना गुरु के उपदेश से वह जाना भी नहीं जा सकता। ब्रह्म कोई तुम्हें बता नहीं सकता, किसी के वजह से तुम्हें समझ में नहीं आ सकता, लेकिन गुरु के आशीर्वाद के बगैर भी तुम्हें वह नहीं प्राप्त हो सकता। उस कंजूस को वह रत्न न मिलता यदि वह पैसे की ढूंढ खोज झाड़ियों में न करता।
वो कंजूस धनी व्यक्ति को वह रत्न कभी नहीं मिल सकता था अगर वह वो एक पैसे के चक्कर में खोजता नहीं रहता तो। अतः गुरु का उपदेश आत्मज्ञान का कारण माना जाता है, जबकि यह कारण होता ही नहीं। फिर भी आत्मज्ञान वो गुरु के आशीर्वाद से ही मिलता है, उसको ये कारण माना ही जाता है। वास्तविकता में वो कारण नहीं भी है तभी भी। राम, माया के इस रहस्य को समझो, कोई ढूंढता कुछ है और पाता कुछ है। हमारे जीवन में भी यही होता है ना, हम क्या ढूंढते हैं और क्या मिल जाता है। मेरे कितने सारे मित्र हैं, परिचित है, जब हमने Art Of Living का कोर्स किया था तो ऑनेस्टली मैंने भी जब Art Of Living का कोर्स किया था तो जो कुछ मिला है ना वो तो मैंने सोचा भी नहीं था। <laughs> मैं तो कुछ और एक पैसे के चक्कर में आया था गुरु के पास। परम पूज्य Sri Sri Ravi Shankar जी के पास में जब आया तो मैं कुछ और ही सोच के आया था। मेरे प्रोफेशनल लाइफ में, मेरे करियर को मैं बेहतर बनाऊंगा, ये हो जाएगा, वो हो जाएगा। लेकिन यहां पर आने के बाद जो खजाना मिल गया, सही में माया का ही लक्षण है, कोई ढूंढता कुछ है, पाता कुछ है। बहुत सुंदर यह आज का एपिसोड, सही में उसके ऊपर चिंतन मनन करने जैसा है। आप भी जरा देखो तो जीवन में किस उस कंजूस, अ, व्यापारी के तरह हम कुछ और तो नहीं सोच रहे थे, खोज रहे थे और कुछ और ही नहीं मिल गया। तो अगर आपके भी ऐसे कुछ अनुभव है तो आज के इस वीडियो के नीचे जो कमेंट सेक्शन है उसमें ज़रूर लिखना। आज के लिए यहीं पर रुकते हैं, अगले एपिसोड में देखते हैं और क्या होता है। तब तक के लिए जय गुरुदेव।
अगर आपके इस वीडियो को लेकर कुछ सवाल हैं तो कमेंट सेक्शन में जरूर लिखें, जिसके ऊपर हम आने वाले वीडियोस में चर्चा करेंगे।